Hello Friends, कैसे हैं आप सबी, जैसा की Thumbnail ने आपको बता दिया है कि आज के इस वीडियो में मैं आपको डेमो देने वाली हूँ Red Wine Facial का सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि ये वाला वीडियो कोई भी promotional वीडियो नहीं है ये मेरे अपनी experience से मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और जो भी कुछ मैंने अब तक इसके साथ experience किया है इस special के साथ वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इसमे क्या-क्या product है, कैसे-कैसे इसकी में मसाज करनी है बेनफिट्स मैं आप उक्षले वीडियो में बताऊंगी जिसकिसी ने भी वीडियो में नहीं देखा पिछले वाला वो प्लीज जाकर देख लीजएगा और चलिए स्टार्ट करते है मेशा, यह है नेट जिससे कि मैं अपने बालों को कवर करूँगी, यह है स्पैचुला जिससे कि मैं सारे products निकालूँगी, यह है टीशू अभी इनको मैं wet करके रखूँगी, उसके बार मेरे यह सारे product है, यहापे cleanser है, scrub है, gel है, cream है, pack है और, syrup है, तो ताथ हाथ रिखाँ कर लिए एक रिख मेरे हाथों में वतार दिया है तकि में साज करने में प्रोब्लम ना हो अब मैं ये खिलेंजर इस पैचुला के हैं से निकालोंगी कभी भी स्पेचुल या कोई भी प्रोड緹 नहीं नीकालना चाहिए, उंब्ली को कभी भी यूज नहीं करना चेह, कभी भी कंटेनर में नहीं डालना चाहिए, इस बात का आपको हमेशा थिहान रखना चाहिए यहां पर मैं cleanser कर रही हूँ और cleanser में पानी की help से spread कर रही हूँ पुरे face पर cleanser की हम massage 5-7 मिनट तक देंगे इसको हम neck पे भी करेंगे, face पे, ice के आसपास और circular motion में हम यहां पर massage दे रहे हैं यह deep purifying cleanser है और यह आपके face पे जितनी भी dust है उसको remove करता है यहां पर मैं wet tissue से clean कर लिया है cleanser को अब मैं spatula की help से faces मैंने scrub लिया है scrub को मैं पानी के साथ merge करके face पर apply करूँगी और छोटे छोटे circular steps के साथ पूरे face पे धीरे धीरे धीमे हातों से हलके हातों से बिना pressure दिये massage करूँगी इसमें में lip corner, eye corner, nose corner, forehead और neck सारी चीज़े साथ में cover करूँगी दोस्तों neck को कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए आप कोई भी product face पे लगा रहे हैं और scrub skin को radiant skin provide करता है इसी तरह छोटे छोटे steps के साथ मैं पूरे face को cover कर लूँगी अच्छे से massage करने के बाद मैं एक wet tissue लूँगी और उससे face को clean कर लूँगी कोशिश करूँगी अच्छे से होगा लेकिन यह नहीं होता है छोटे छोटे particles यहाँ पर रह जाते हैं इसलिए dry tissue लूँगी और scrub के जो particles हैं उनको इससे dust out कर दोंगी scrub dust out करने के बाद regenerate gel की बारी आती है इसको हम फिर से spatula की help से लेंगे दोस्तों इसका gel जो है वह बहुत ही अच्छा है बिलकुल cream form में है जब हम इसको हाथ पे लगा के feel करते हैं तो cream cream और जैसे इसमें सिरम मिला हूँ ऐसे effect आता है इसका ऐसे feel होता है यह इसको हम पानी की help से पूरे face पर spread करके बड़े-बड़े सर्सकल्स में massage करेंगे इससे हम सारे area cover करेंगे इसमें हम nose, eyes, eyebrows, forehead पूरा cover करेंगे इसको मसाज करते टाइम हमें eyes को avoid नहीं करना है यह जल हमारी skin tone को even करने में और glowing करने में बहुत help करता है इसकी massage इसी तरह हम करेंगे पूरे face को अच्छे से cover करेंगे यहां पर neck भी अच्छे से massage करेंगे neck पर भी पूरे face पर देखें, forehead और मैं थोड़ा सा fast करके आपको दिखा रही हूं massage तो मैंने काफे-काफे time की थी जितने भी steps हम uplift करके कर सकते हैं हम वह यहां पर कर रहे हैं क्योंकि अपने आप massage करते time हम बहुत सारे steps नहीं कर पाते हैं तो फ्रेंट्स मैं आपको बताना भूले कि जो हम जेल की massage करते हैं वह हम 5-7 मिनट करेंगे अब यहां पर हमारी बारी आ गई है क्रीम की क्रीम की massage हम इसी तरह करेंगे 7-10 मिनट तक और इस फेशन के products बहुत अच्छे हैं हाथ में लेने से बड़ा अच्छा फील होता है यह बहुत ही अच्छे form में रहते हैं जसे इन में serum add हो और जब massage करते हैं तो बहुत अच्छे से हाँ चलता है यहाँ पर मैं cream की massage दे रही हूँ और इसमें मुझे पानी का हाथ लगाने की बिल्कुल ज़रुरत नहीं पड़ रही है यह बहुत अच्छे से ऐसे ही spread हो रहा है और यहाँ पर हम massage आपको पता ही है दस मिनट तक देंगे इसके बाद हम अच्छे से massage करने के बाद face, neck और ears हम अपने कानों को भी हाँ पर cover करेंगे तो FYC का यह facial red vein facial इतना अच्छा है मुझे तो इतना पसंद है और सच मानिए मेरे हाँ इसके इतने clients है इतने लोग और इतना अच्छा feedback है इसका मेरे पास कि मैं क्या ही बता हूँ इसलिए ही मैंने यह आपके साथ share किया है मेरे last video में मैंने इसके benefits आपको बता दिये थे इसका review आपको बता दिया था लेकिन कुछ लोगों ने मिरे से बोला कि मैं इसका demo भी दूँ इसलिए यह वाला video मैं specially बना रही हूँ इसका demo का क्योंकि बहुत लोग किट लेकर घर पे करते हैं तो उनको थोड़ा सा idea चाहिए होता है कि किस तरीके से facial करना है इसलिए आज का यह video आप लोगों के लिए special दोस्तों यह वाली massage दब आप कराते हैं इतना मज़ा आता है इतना आखों को relax मिलता है ऐसे लगता है आखों में से heat बाहर जा रही है यहाँ पर हमने अपनी cream हटा कर पैक लगाना स्टार्ट कर दिया है इसका पैक को हमें एकदम द्राय होने तक नहीं छोड़ना है यह semi-dry हो जाए या फिर आप time देखना चाहते हो तो दस मिनट दस मिनट के अंदर अंदर इसको wash कर देना है और जब हम wash करेंगे ना तो हमें उठा के यहीं टीशू से नहीं खीचना है या फिर यहीं उठा के पानी नहीं डालना है फेस कोई भी एरिया सुखा ना रह जाए उसके बाद वेट टीशू की help से पूरे फेस को धीरे धीरे आराम से क्लीन करना है कोई खीचात आनी फेस के साथ नहीं करनी है इस बात का हमेशा ध्यान रखें जब भी फेशियल कराएं तो फेस पे बहुत tight और hard hard हाथों से ना कराएं बहुत ही soft हातों से कराना चाहिए इससे जो हमारे tissues है वो break नहीं होते हैं तो यह देखिए यहाँ पर मैंने pack हटा दिया है अब serum में apply कर रहे हूं सिरम को यहाँ पर dabbing motion में apply कर रहे हूं थोड़े दिर इसको इसी तरीके से dab करना है डाब करने से skin में बहुत अच्छे से penetrate हो जाता है और skin में एक अच्छी सी shine आती है तो देखिए यहाँ पर मेरा facial हो जाता है खतम देखिए कैसा glow है अच्छा लगा रहा मुझे तो मज़े तो मज़ा आ गया और यकीन मानो जिस वक्त में यहाँ पर मैंने आभी देखिए कुछ नहीं लगाया है बस मैंने इसके बाद lipstick और बिंदी लगा यह तो friends कैसा लगा आज का वीडियो और facial मुझे तो बहुत अ वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा जिस किसी नहीं अभी तब सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कीजेगा और तो चलिए चलते हैं मिलते हैं अगली बार और एक interesting और knowledgeable वीडियो के साथ तब तक के लिए बदाइ